हेलो फ्रेंड्स, इनकम टैक्स भरने वालों के लिए बहुत बड़ी राहत की खबर है। आपको पता नहीं होता है, ये पांच कमाई मैं बताने जा रहा हूँ जहाँ से आप पांच तरह से पैसे कमाते हैं, इन पर टैक्स नहीं लगता है। बहुत बड़े फ़ायदे की बात है, आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। पांच कौन कौन सी चीज़ें हैं जहाँ से अगर आपको अर्निंग होती है या आप अर्निंग करना चाहते हैं तो इन पर टैक्स बिल्कुल नहीं लगता, इनकम टैक्स की तरफ डिपार्टमेंट की तरफ से छूट मिलती है। आगे बढ़ूँ उससे पहले बता दूं, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। साथ में दोस्तों चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वहां पे अटल पेंशन योजना, सुकन्या समृद्धि योजना, कन्या उत्थान योजना, बैंक में आपका अगर खाता है तो किसी भी बैंक से जुड़ी हुई जानकारी, योजना, फ्री चीज़ें, ये सब आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। जाइए और देखिए अपने हिसाब से, वीडियो पूरा देखना। इनकम टैक्स विभाग के द्वारा जारी किया गया जो ये लिस्ट है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। इसमें सबसे पहला आता है इनकम टैक्स एक्ट 1961 में कृषि से हुई आमदनी से के आमदनी को आयकर के दायरे से बाहर रखा गया है। मतलब जो कृषि से आमदनी होती है उसको बाहर रखा है। साथ ही साथ H U F, Hindu undivided family जिसको बोलते हैं, एच यू एफ हिंदू अविभाजित हिंदू परिवार, उसकी आमदनी है वो भी उसको दायरे से बाहर रखा गया है। अचल संपत्ति से कमाई या पुश्तैनी संपत्ति से कमाई धन पर भी कोई टैक्स नहीं लगता, आयकर विभाग द्वारा इस पर छूट मिलती है। अगला देख लेते हैं। अगला है दोस्तों, आयकर अधिनियम की धारा छप्पन दो के अनुसार किसी रिश्तेदार द्वारा उपहार में दी गई संपत्ति, जी हाँ, किसी रिश्तेदार द्वारा उपहार में दी गई संपत्ति हो, चाहे धन हो, चाहे आभूषण हो, चाहे वाहन हो, इन पर किसी भी तरह का छूट नहीं, किसी भी तरह का छूट सॉरी किसी भी तरह का कर नहीं लिया जाता है, इनकम टैक्स नहीं लिया जाता है। ऐसे उपहारों पर कर में छूट दी जाएगी। लेकिन अगर आपके रिश्तेदार के अलावा कोई और व्यक्ति उपहार देता है तो उससे तो उसमें केवल पचास हज़ार रुपये तक ही छूट दी जाएगी, उससे ज़्यादा की छूट नहीं मिलेगी। ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है। सरकारी कर्मचारी होते हैं उनको मृत्यु के बाद या सेवानिवृत्ति पर मिलने वाली जो ग्रेच्युटी राशि है वो पूरी तरह से कर मुक्त होती है। वहीं निजी क्षेत्र के कर्मचारियों को सेवानिवृत्ति या समाप्ति या अक्षमता पर प्राप्त 10 लाख तक की ग्रेच्युटी उस पर छूट मिलती है, कोई टैक्स नहीं लगता। ये बात आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों। ये आयकर आयकर अधिनियम के अनुसार ग्रेच्युटी पर भी टैक्स नहीं लगता और अन्य सीमाओं पर भी ये लागू होता है। अगला है दोस्तों, आयकर अधिनियम के तहत विभिन्न संस्थानों द्वारा दिए छात्रों को उनकी शिक्षा पूरी करने के लिए दी जाने वाली छात्रवृत्ति पर कर नहीं लगता है। साथ ही साथ महावीर चक्र, परमवीर चक्र, वीर चक्र जैसे जो पुरस्कार है डिफेंस वालों को दिए जाते हैं, उन पुरस्कार विजेताओं को और पेंशन प्राप्त करने वाले अन्य लोगों को प्राप्त पेंशन पर कर का भुगतान प्राप्त करने की आवश्यक भुगतान करने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल फ्री है। इसके अलावा दोस्तों आयकर अधिनियम की धारा दस पंद्रह के अनुसार कुछ ब्याज आय, कुछ ब्याज जो है उसकी आय पूर्ण कर छूट के तहत आती है। इसमें सुकन्या समृद्धि योजना हो गया, उससे मिलने वाला ब्याज हो गया, गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड हो गया, लोकल अथॉरिटी और इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड पर मिलने वाला ब्याज हो गया, इस पर कोई कर नहीं लगता है, बिल्कुल फ्री है। तो उम्मीद है दोस्तों ये पांचों आपको ध्यान में आ गया होगा। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।